जिन्दगी के सफर में यह बात आम रही मोड तो कई आये पर मनजिल हमेशा अनजान ही रही कुछ जुनून ऐसा पाल वैठे हैं हम के लोग तो हसेंगे ही अब तो सहना भी यहीं है और रहना भी यहीं है आये चलते हैं नई सफर में थरकोट चील पिथोरागड डनकपूर से चमपावत घाट होते हुए इन खूप सूरत हरी भरी वादियों के बीच उबीच हम बढ़ चले पिथोरागड की तरफ रास्ते में गुर्णा देवी मंदिर के दर्सन जरूर कीजेगा बहुत आस्ता है इस मंदिर में वाहन चालों की अक काडियों के पीछे जैमा गुर्णा देवी लिखा हुआ जरूर देखेंगे गुर्णा देवी के बाद हम बढ़ चले थरकोट जील की तरफ उसके लिए पहले हमें पहुचना पड़ेगा थरकोट गाउं आईए बता करते हैं इनसे पिथरोगर की तरफ बढ़ते हुए 12 किलोमेटर पहले ही हमें फस्ट व्यू दिखाए दिया इस थरकोट लेग का आईए देखते हैं कैसा दिखता है सडक मार्ग से यह थरकोट लेग आपकी तरह मुझे भी बहुत जल्दी है थरकोट जील को निहारने की पर वक्त कटता नहीं वक्त से याद आया ऐवक्त तेरी फिद्रत भी कमाल है ना कहीं पर रुकता है ना किसी की सुनता है जील के प्रवेश दॉहर पर पहुंसते ही पता चला कि भई वोटिंग नहीं हो रही है भईर, खौछिस मार कर और और किसमत को दोस दे कर हम आगे बढ़े, कुछ इन लाईनों के साथ के हमारी मुहबतों की इंतहाँ देखो सेखर हमारे मुहबतों की इंतहां देखो सेखर कहीं हवाओं से कभी हसी वादियों से तो कभी बादलों से दिल लगा बैठे हैं एक अचीब से सांती महसूस हो रही थी लेक की तरफ बढ़ते हुए पर फिलाल कुछ बात कर लेते हैं आप लोगों से तो मित्रो स्वागत आपका एक न्यू ब्लॉग में आए हैं आज थरकोट जील पिथारागड जो हाली में नौ निर्वित जील है यह चोटी सी नदी थी लेकिन काफी कोशिस के बाद तरहन गौर्में मैंने बहुत अच्छी लेक बनाई है और अभी बोटिंग मैंने पता क्या तो पर मेगी पोइंट पर भाईया थे तो वह बता रहते बोटिंग फिलाल बन दे हैं तो यह थरकोट लेक गुर्णा माता मंदिर से पांच किलोमेटर उपर जब आप घाट से पिथरोगर को जाते हैं तो पिथरोगर से लगभग 12 किलोमेटर पहले ही पड़ जाता है यह पिथरोगर जाते बाद तो आएए देखते हैं विचरन करते हैं इस थरकोट जीन पर सो कभी इसका उधगाटन हुआ होगा तो उसके लिए फ्लैग लैग बड़े अच्छे से दिख रहे हैं और उपर दिखिए वह रूड है पिथरोगर जहां से हम पिथरोगर रूड पहां से हम नीचे आये थे और काफी अच्छा यह फुटपाथ जैसा बना रखा है और बह कि खूबसूरत मुझे एक चीज नजर आई हाँ वहां पर बहुत सुंदर सा वाटरफॉल है वाव बेसिकली एक नदी की तरह धारा बहती की दिख़ी है और इसका लास्ट छोर है कोचिज करूँगा वहां तक मां आपको दिखाने की और उस छोर से यह नदी आ रही है आई हुब से व्यूटिफुल देखिए बहुत कम से कम डेड़ सो मीटर उपर से यह फाल गिर रहा है अगया अगया हम लास्ट कॉर्णर पर देखिए इस साइड देखिए कितना खूबसूरत पेड नजर आ रहा है क्या खूबसूरती विखेर रखी है इस काइनात ने पूरे य यह लेक काफी खूबसूरत है काफी लगभग एक किलोमेटर की एरिया में है और हम इस लेक के एराउंड में फिलाल चक्कर मार रहे है वाई फॉल देखने आया था लेकिन वो फस गया हूँ कोसिस कर रहा हूँ आपको वो फॉल के नजदिक से नजदिक साउंड आ रही है लेकिन रास्ता नहीं मल रहा है गहास देखो यह मेरे हाइट है मेरे हाइट से भी उची यह गहास हो गई है बिसकलि यह खेत है देखिए लेकिन यह गहास बहुत बड़ी होई जानवरों को खिलाए जाती है और वो रही थरकोट लेक और यह नासवाती का पेड़ है वो आडू और खुमानी का है यह आडू का वो खुमानी का और इसी तरह के बहुत सारे पेड़ लगाये में यह थरकोट फाल बहुत मुश्किल है बाई और मुझे तो इतनी बड़ी टाइकर ग्रास देसी लग रही है वाटरफॉल जस सामने है लेकिन दिखने का नामू निसान नहीं है बाई साब अगर आप पहाड़ी है तो आप इस फल को पहचान गए होंगे बताए किस चीज का फल ह सायद इसको पहाड़ी में बेडू कहते हैं तो गाना तो आपने सुना ही होगा ना बेडू पाको बारो मासा और नेरन काफल पाको चैता नेरी छेला तो मित्रों फॉल दिखाने जा रहा था भाई इतनी बड़ी बड़ी घास है और रास्ता मिला नहीं तो फॉल तो आपको दिखाने बाया लेकिन हमारी कोशी से जारी रहेंगी नेक्स्ट टाइम कभी भी आएंगे तो फॉल आपको जोड़ दिखाएंगे मुझे लग रहा ह फॉल है तो थंडियों में थोड़ी बहुत मातरा पानी गर्मी में वह सूख जाता हुआ आए ये वीवट मिला है देख लेते हैं इसी थरकोट चील का सो यह रही थरकोट लेक बेहत खूबसूरत कभी भी आपकी थरोगड जाएं तो विजिट जरूर करें मस्ट विजिट पिलेस है और सबसे बड़ी बात है कि रोट के जस्ट नीचे है तो रोट से भी आप निहार सकते हैं और अंदर आना चाहते हैं तो अंदर भी आ सकते हैं साइद यहां आने वाले टैम पर थोड़ा बहुत रेंट कर लें लेकिन यह उत्रागंड में ज्यादा रेंट नहीं ह है अभी कोई ताजा हवा चली है अभी बहुत ठंडी हवा महसूस हो रही है मैं कि देखें यहां से पानी एक्जिट हो रहा है और वह सामने लिखा है थरकोट जील और यहां जाने के लिए तो गेट में लॉक लगा हुआ है तो देखते हैं और यहां से एक रास्ता दिख रहे हैं को तो देखते हैं कहां निकलता है वह रास्ता क्योंकि अब बेसिकली हमें जाना है वहां रोड पर तो यह थरकोट लेक से एक छोटा सा फॉल तो क्या कहेंगे पानी एक्जिट हो रहा है बहुत घूपसूरत लग रहा है तो आपको दिखाता होंगे आपको बाइक चोटी सी ट्रेजिटी होगी मेरा जो गोगल था वह जो मैं ओपर वाटरफॉल देखने क्या वहां गिर गया चलो कोई बात नहीं थरकोट लेक पर जभी कभी भी आप जाते हैं तो सामने आपको यह फास्ट फूट पॉइंट मिलेगा जिसे बोलते हैं फूड वैन और हमारे दाजी फास्ट किलास डीशेश बनाते हैं ती पास्ट फूट हर्ट तो आए जानते उनी इसे क्या क्या बनाते हैं तो टाजी बताओ क्या बनाते हो आप अम सर फिस पकोड़ा चिकन पकोड़ा मॉमो मेगी चामीन ब्लेड ए तो खाना भी आप इदर आके खा सकते हैं बागी चोटा मोटा स्नेक्स मिल जाएगा हमने पानी की बोटल ली आपर बिल्कुल चील्ड मिली तो एक ही बेहन है ये और जरूर इदर विजिट कीजिए आप और स्ट्रीट फूफ्ट का मजा मजा उठाएए ये ये क्या बन रहा ह मेंकी बन्नी के लिए मेंकी बन्नी हमसाइर के लिए इसरार है मौन कलते ही तो ये बाई किंद डियों गर्म द्रो चालए तोब Consult good तो किया कि रहने वाले हैं तो यह भी हमारी वीडियो चेक कर रहे हैं चैनल चेक आउट कर रहे हैं और यह बन रहा है इदर मैगी तो जरूर से जरूर आई है आपका आम नाम बताजिए दाजिए तो यह था थरकोट लेक के ठीक सामने तो पंदर 15 सेप्टम्र से सुरूरने वाली इदर बोटि मित्रो यह था थरकोट जील जोगी पड़ती है पित्फरोगल की स्वादो गिलोमेटर पहने तो पित्फरोगल की एक मात्रे लेक भी आप इसको भूल सकते हैं बहुत खूपसूरत है और जब भी आप आएं यार देवी करके जगह है महाँ पर यह थरकोट लेक पड़ेगा सो कैसा लगा आपको ग्लॉब जोड़ी बताईए सपोर्ट कीजिए सबस्क्राइब कीजिए ऐसे ही हिटन प्लेसे उपरा पेंड के आपके लिए आती रहे हैं ऐसे ही खूप सुदत प्लेसेस हम आपके लिए लाते रहे हैं लास्ट फ्यू और खरकोट लेक